Hello friends, welcome back to Senty Roy channel. मैं हूं आपका दोस्त senty roy. तो गाइस, आज मैं फिर से आप लोगों के लिए बहुत अमेजिंग वीडियो लेके आया हूं। वैसे तो आपने इस वीडियो के थंबनेल में देख ही लिया होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। आज मैं आप लोगों को एक PSD फाइल प्रोवाइड करने वाला हूँ जिसके अंदर आप बर्निंग इफेक्ट दे सकते हैं अपनी पिक्चर के साथ। आपको काम कुछ करना ही नहीं है उसके अंदर, बस एक सिंगल सा क्लिक करना है और आपका जो रिजल्ट होगा बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आएगा। उस रिजल्ट को आप अपने हिसाब से एडिट भी कर सकते हैं। तो गाइस, हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा चलेंगे अपने सब्जेक्ट की तरफ। वीडियो चालू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं काफ़ी दिनों से नोटिस कर रहा हूँ, दो चार दस दिन हो गए मेरे को नोटिस करते हुए। मैं जैसे वीडियो अपलोड करता हूँ मेरा एक व्यू नहीं आता है, लेकिन अनलाइक आ जाता है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि कुछ हेटर्स हैं। हेटर्स आपको पता है कि क्या होते हैं। अगर आप लोग मेरे से प्यार करते हैं तो डेफिनेटली कोई ना कोई मेरे से हेट भी करता होगा। हेटर हर एक के होते हैं, मेरे भी हेटर्स हैं, लेकिन मेरे कुछ ऐसे हेटर्स हैं जिनका खुद का यूट्यूब चैनल है। जैसे मैं वीडियो अपलोड करता हूँ तो वो लोग मेरे वीडियो पर डायरेक्टली अनलाइक करते हैं। वो इसलिए करते हैं कि ताकि मेरा वीडियो उस लेवल तक ना पहुँच पाए जिस लेवल तक पहुँचना चाहिए, यानी मुझे वो गिराना चाहते हैं। तो मैं उन लोगों को स्पेशली बोलना चाहता हूँ कि आप मेरे यूट्यूब को ध्यान दे रहे हो, बेटर होगा कि आप अपने यूट्यूब पे ध्यान दो और अपने यूट्यूब को ग्रो करो। अगर आप किसी को नीचे गिरा के अगर ऊपर उठना चाहोगे तो हंड्रेड परसेंट आप ऊपर नहीं उठ पाओगे। मैं अपनी मेहनत से सारा काम करता हूँ, अपनी मेहनत के हर एक चीज़ मैं आपको शेयर करता हूँ। तो प्लीज़ अगर आप अच्छे इंसान हैं और आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं और आप मेरे वीडियो से अगर आप लोगों की हेल्प होती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। लाइक करने में कुछ नहीं जाता, जस्ट आपको एक क्लिक करना है, लेकिन आपके एक वो जो एक सिंगल क्लिक होगा वो मेरे लिए बहुत वैल्यूबल होता है। अगर आप लोग मुझे इंटरेस्ट दिखाएंगे अपना तो मैं आपको अपना इंटरेस्ट दिखाऊंगा आप लोगों को सिखाने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें। मेरे पास काफ़ी सारे कंटेंट है जो कि मुझे आपको देने हैं, जिससे कि आपकी बहुत हेल्प होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करा करें और एक अच्छा सा कमेंट करें जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं आप लोगों के लिए वीडियो तैयार करूं। तो गाइस वीडियो हम लोग शुरू करते हैं।
तो गाइस वीडियो चालू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं और अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon जरूर दबाएं। bell icon दबाते के टाइम पे आपसे ऑल का ऑप्शन आता है तो आप उस पर ऑल पे प्रेस कर दें। इससे होगा ये कि आने वाले फ्यूचर के मेरे जितने भी वीडियो हैं उसका नोटिफिकेशन आपके पास बिल्कुल सही टाइम पे पहुंच जाएगा और आप मेरे वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे। डेफिनेटली आप कुछ ना कुछ सीखेंगे ही, कुछ ना कुछ आपको मेरे वीडियो में मिलेगा ही डाउनलोड करने के लिए, जिससे कि आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। और आप लोगों को मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, अगर किसी को भी किसी भी टाइप की अगर सॉफ्टवेयर बाय करना है बहुत ही चीप प्राइस में, जैसे कि वीडियो मिक्सिंग से रिलेटेड सॉफ्टवेयर या तो फिर फोटो एल्बम से रिलेटेड उसकी PSD फाइल या तो कोई उसके सॉफ्टवेयर या कोई अदर टाइप का सॉफ्टवेयर, तो स्क्रीन में दिए हुए नंबर से आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सअप का नंबर है, आप सिर्फ मेरे से व्हाट्सअप के थ्रू ही कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट करके आप मेरे से किसी भी सॉफ्टवेयर की जानकारी ले सकते हैं, कोई भी सॉफ्टवेयर बाय कर सकते हैं बहुत ही चीप प्राइस में। तो गाइस वीडियो शुरू करते हैं।
तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने विनरार की फाइल रखी हुई है जिसका नाम लिखा हुआ है burning photo effect template, image template. Okay, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको उसका साइज़ चेक कराऊंगा हमेशा की तरह। यहाँ पे आप देख सकते हैं 58.6 एमबी की फाइल है, छोटी फाइल है, आप अपने मोबाइल से भी डाउनलोड कर सकते हो, अपने टैबलेट से या फिर कोई अलग डिवाइस वगैरह है, पीएसपी वगैरह अगर आप खेलते हो तो वहाँ से भी डाउनलोड करके आप अपना कंप्यूटर में मूव कर सकते हो। तो मैं इसको कर देता हूँ क्लोज। तो मेरे पास तो यहाँ पे ऑलरेडी है, तो मुझे तो डाउनलोड करके दिखाना नहीं है आपको, बहुत ईजी डाउनलोड है, ठीक है। डाउनलोड के लिए आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एरिया में जाएंगे, वहाँ पर डाउनलोड लिंक होगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो मेरी वेबसाइट पर जंप कर जाएंगे, वहाँ से आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो मान लेते हैं कि आपने इसको डाउनलोड कर लिया, अब आपको करना होगा इसको एक्सट्रैक्ट। एक्सट्रैक्ट करने के लिए एक्सट्रैक्ट करने के लिए आप इस विनरार फाइल के ऊपर करेंगे डबल क्लिक या तो फिर कीबोर्ड से एंटर। उसके बाद आपका ये छोटा सा डैशबोर्ड खुल जाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सट्रैक्ट टू, आप इसको प्रेस करेंगे। जैसे आप इसको प्रेस करते हैं तो आपका ये छोटा सा पैनल खुलेगा। इस पैनल पे आपसे पूछ रहा है जो फाइल आप अभी एक्सट्रैक्ट करने जा रहे हैं वो फाइल अगर किसी दूसरे लोकेशन में एक्सट्रैक्ट करनी है, जैसे कि C drive, D drive, E drive, F drive या तो फिर कोई फोल्डर पे, तो यहाँ से आप अपने डायरेक्टरी को सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से इसको ओके करेंगे, ठीक है गाइस। तो मैं अपने केस में इसको डेस्कटॉप पर ही करूँगा, तो मैं डायरेक्टली इसको ओके करने जा रहा हूँ। यहाँ पे मैंने ओके किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी फाइल एक्सट्रैक्ट हो रही है, इवन मेरी फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। उसके बाद जो मेरा विनरार का डैशबोर्ड है, मैं यहाँ से इसको क्लोज कर देता हूँ। मैं आपको एक छोटी सी बात और बताना चाहता हूँ, विनरार जब आप एक्सट्रैक्ट करेंगे, अगर आपके पास डैमेज का अगर कोई एरर आता है या तो फिर अर्चीव not found का एरर आता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरी फाइल करप्ट है, इसका मतलब ये है कि आपका कंप्यूटर में जो विनरार डला हुआ है उस विनरार को आप अपडेट कर देंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो ये हो गया गाइस। तो जो मैंने फाइल अभी एक्सट्रैक्ट करी है वो फोल्डर मेरा यहाँ पे आ गया, मैं यहाँ रख लेता हूँ। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये विनरार तो वो है जो कि मेरे दिए हुए लिंक से आप डाउनलोड करोगे। डाउनलोड करने के बाद जब आप इसको एक्सट्रैक्ट करोगे तो आपको ये वाला फोल्डर आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको इस फोल्डर के अंदर लेके जा रहा हूँ। फोल्डर के अंदर जाने के बाद आपको चार फाइल दिखाई दे रही है। सबसे पहले आपको गूगल क्रोम का एक यूआरएल दिखाई दे रहा है और लास्ट में भी दो आपको गूगल क्रोम का यूआरएल दिखाई दे रहा है। फिर बीच में आपको मेरी एक PSD फाइल दिखाई दे रही है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या तो फिर अगर आप मेरे पुराने user हैं और आपने अभी तक मेरी वेबसाइट को विजिट नहीं किया है, तो यहाँ पे मैंने आपको तीनों लिंक दिए हैं। ये तीनों लिंक को आप विजिट कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है। आप जस्ट डबल क्लिक करें तो आप मेरी वेबसाइट पर विजिट कर जाएंगे। वहाँ पे आपको काफ़ी सारे रिसोर्स फाइल मिलेगी अपनी डिजाइनिंग से रिलेटेड, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। काफ़ी कुछ वहाँ पे आपके लिए रहेगा जिससे कि आपकी हेल्प होगी। काफ़ी सारे यूनिक सॉफ्टवेयर जो है वहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट में। अगर कुछ सॉफ्टवेयर जो कि मैंने खुद से डेवलप किए, जो मैंने आपको प्रोवाइड किए हैं फुली ऑटोमेटिक, वो भी अगर बाय करना चाहें तो उसका भी आपको लिंक यहीं पे मिलेगा। जैसे कि एल्बम डिजाइनिंग से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, सब्लिमेशन से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, मोबाइल बैक कवर से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, फोटो एडिटिंग से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, पासपोर्ट से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, ओवरले से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, थ्री text generator वगैरह सब कुछ आपको वहाँ पे मिलेगा। तो एक बार मेरी वेबसाइट पर विजिट जरूर करें। तो अभी जो हम लोग का मेन सब्जेक्ट है वो है ये वाली PSD फाइल। इस PSD फाइल को यूज़ करने के लिए सबसे पहली बात कौन कौन सा फोटोशॉप आप यूज़ कर सकते हैं। Photoshop C S five, C S six और सी सी के सारे version C C twenty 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 one तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जो मैं यूज़ करने जा रहा हूँ वो है फोटोशॉप सी एस सिक्स। मैं फोटोशॉप सी एस सिक्स इसलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि ओल्ड वर्जन के फोटोशॉप के इफेक्ट और लेटेस्ट वर्जन के फोटोशॉप के इफेक्ट सारे के सारे फोटोशॉप सी एस सिक्स में रन कर जाते हैं। ये बहुत ही यूनिक सॉफ्टवेयर है, अगर आपके पास है तो बढ़िया, अगर नहीं है, अगर लेना चाहते हैं तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास फोटोशॉप ऑलरेडी ओपन किया हुआ है, तो मैं क्या करूँगा अभी इफेक्ट को डालने के लिए अपने फ़ोटो के साथ। तो सबसे पहले मैं इफेक्ट को ड्रैग करके लेके जा रहा हूँ फोटोशॉप के ऊपर। जैसे हम लोग फोटो खोलते हैं बिल्कुल वैसे खोल के यहाँ पे मैं रख देता हूँ इसको। मैंने इसको यहाँ पे रख दिया और यहाँ पे आपके सामने इफेक्ट आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बीच में ब्लैक कलर में लिखा हुआ है senty roy youtube चैनल। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ये हटाना होगा। तो लेयर पे चलते हैं। लेयर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका जो आपके पास कुछ ऐसा आएगा तो यहाँ पे आपके पास लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा senty roy youtube चैनल। तो यहाँ पे आप इसको डिसेबल कर देंगे। जैसे आपने इसको डिसेबल किया तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अपनी इमेज डालनी है। ठीक है गाइस, इमेज डालने के लिए तो गाइस इमेज डालने के लिए आपको लेयर पे ही काम करना है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आपको आना है, ये वाली जो आपकी इमेज है आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको येलो कलर का एक पेज दिखाई दे रहा है, ठीक है, जिसको बोलते हैं हम लोग प्लेस होल्डर। आपको इसी के ऊपर अपनी इमेज डालनी है। यहाँ पे आपको डबल क्लिक करना होगा। जैसे आप डबल क्लिक करेंगे तो आपका ये वाला मैसेज आएगा, आप इसको कर देंगे ओके। ओके करने के बाद ये आपके सामने इमेज खुल चुकी है, ठीक है, जिस पर लिखा हुआ है प्लेस इमेज हेयर। तो आपको यहाँ पर अपनी इमेज को प्लेस करना है। आप अपनी इमेज को ओपन करेंगे, फोटोशॉप में कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। एक तो वो ऑप्शन हो गया। दूसरा ऑप्शन जो मेरा ऑप्शन है जिसको मैं यूज़ करता हूँ वो मैं जाता हूँ फाइल के ऊपर, फिर जाता हूँ मैं प्लेस के ऊपर। प्लेस में जाने के बाद क्या होता है कि आपको अपनी इमेज को कॉपी और पेस्ट नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्टली आपका कॉपी पेस्ट हो जाता है। तो यहाँ से मैं कोई से भी एक इमेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, जो भी मुझे इमेज यहाँ पे लगानी है। तो यहाँ से मैं कोई से भी एक इमेज ले लेता हूँ। जस्ट लाइक मैंने ये वाली इमेज को सिलेक्ट किया है, मेरी इमेज यहाँ पे आ गई। मैं कंट्रोल टी तो मैंने किया हुआ है ऑलरेडी, ये बड़ा हो गया, मैं इसको अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पर सेट कर देता हूँ। ये मैंने सेट कर दिया। सेट करने के बाद आप इसमें कलर करेक्शन जो भी करना चाहें तो वो कर सकते हैं। मेरी जो इमेज है वो Smart object में है, तो फिलहाल मैं इसको रिसाइज कर देता हूँ और इसको मैं कलर करेक्शन थोड़ा सा कर देता हूँ। ये मैंने कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, डायरेक्टली इस वाले पेज को मैं सेव करूँगा। सेव करने के दो ऑप्शन है, एक तो अपने कीबोर्ड से कंट्रोल दबा के रखना है और एस को दबा के छोड़ देना है। दूसरा ऑप्शन है फाइल पे जाएंगे और यहाँ पे जो सेव बटन लिखा हुआ है वो दबाएंगे। यहाँ पे जो सेव है वो नहीं दबाना है, सिर्फ सेव बटन को ही दबाना है। तो यहाँ पे मैंने दबा दिया। दबाने के बाद जो आपकी इमेज है वो Smart object में जाके सेव हो गई है। होने के बाद आपको यहाँ से इसको बंद कर देना है। यहाँ पे मैंने बंद कर दिया और रिजल्ट आपके सामने यहाँ पर है, देख सकते हैं गाइस। अमेजिंग रिजल्ट है, बहुत प्यारा रिजल्ट है। आप अपनी सिंगल इमेज भी डाल सकते हैं, डबल इमेज भी डाल सकते हैं, जो डालना चाहें वो डाल सकते हैं। अब आप इसको अगर सिर्फ ये जलते हुआ जो पेपर है या जलते हुए जो पिक्चर है इसको मूव करना चाहते हैं तो बहुत ही आसान है। यहाँ पे जो आपको मेन बैकग्राउंड की जो लेयर है इस लेयर को आप डिसेबल कर देंगे तो आपका ये ऐसा आ जाएगा। शेडो वगैरह डिसेबल करना है तो शेडो वगैरह डिसेबल कर सकते हैं आप। यहाँ पे देख सकते हैं शेडो वगैरह डिसेबल, आपका काफ़ी चीज़ें हैं। अगर कुछ डिसेबल और इनेबल करना चाहें तो आप करके आप अपनी इस इमेज को कहीं पे भी फिर आप मूव कर सकते हैं। ठीक है गाइस, आप अपने हिसाब से इसको मूव कर सकते हैं अपनी लेयर को मर्ज करने के बाद। या तो मैं आपको दिखाई देता हूँ एक बार मर्ज करके, ये मैंने ग्रुप कर दिया। अब मैं इसको घुमा रहा हूँ तो घूम देख सकते हैं आप कि घूम रहा है। अब मैं इसको कहीं पे भी उठा के अपना एडिटिंग में यूज़ कर सकता हूँ। बहुत ही ईजी था, बहुत ही आसान था, बहुत ही बढ़िया है। गाइस अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और कमेंट जरूर करें। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon आप जरूर दबाएं। गाइस अगर आप लोग को मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं, मेरे काम करने का तरीका अच्छा लगता है और आप मेरे साथ सोशल मीडिया में अगर जुड़ना चाहते हैं तो आपको मेरे सोशल मीडिया का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जैसे कि टेलीग्राम का ग्रुप, फेसबुक का पेज, इंस्टाग्राम का पेज और व्हाट्सअप का ग्रुप। तो मेरे चारों सोशल मीडिया के साथ आप जुड़ जाएँ, जिससे कि आप मेरे साथ हमेशा जुड़े रहेंगे और आपको मेरे वीडियो की notification, मेरी वेबसाइट की notification आपको वहाँ पे मिलती जाएगी। अगर आप मेरे सेकंड चैनल के लिए इंटरेस्टेड हैं तो मैं आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन एरिया में अपना सेकंड चैनल का भी लिंक दे दूंगा, जिसका नाम रोज एडिटर है। आप उस चैनल पर विजिट करें, उस चैनल को भी सब्सक्राइब करके bell icon आप जरूर दबाएं और वहाँ से भी कंटेंट आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope guys आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें, कमेंट जरूर करें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पे।
I hope you guys enjoyed the video. If you really did, do not forget to like, comment, share, and of course subscribe to my channel. Thank you so much guys for watching. Love you guys. Mwah. <laughs>